One two three four, mic check mic check mic check mic check mic check, one two three four, mic check mic check mic check. First February आ चुका है और यहां से तुम्हारा और मेरा मिलकर timetable बनाना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि जितना आलस था वो खा लिया अपन ने। अब भाई जो है बातचीत करेगा पढ़ाई वाली। कल तुम्हारा भाई गया शॉपिंग करने और खूब शॉपिंग की, लाइक दबा के शॉपिंग की। खैर वैसे मैं तीन चार बुक लेके आ पाया because books available नहीं थी। अब बोल रहे हैं कि नेक्स्ट सेशन की बुक्स आएंगी। तो कल जो मैंने शॉपिंग की, एक्सक्लूसिवली अकाउंट्स की बुक की शॉपिंग की, जिनको मैं आज तुम्हें बताने वाला हूं कि आज अभी फर्स्ट फरवरी से तुम अगर उन बुक्स से पढ़ना चालू करते हो तो कौन सी बुक तुम्हारे लिए सबसे ज्यादा फ्रूटफुल होने वाली है। मार्केट में वैरायटी ऑफ बुक्स अवेलेबल है और तुम चाहो तो सारी बुक से पढ़ सकते हो, लेकिन यही तो हम गलती करते हैं कि हम सारी बुक से पढ़ना चाहते हैं, एंड में कंफ्यूजन और केओस होता है और टर्म वन जैसी हालत हो जाती है, जो कि इस बार हमें टर्म टू में नहीं करनी है। तो जब मैंने बुक्स खरीदना चालू की तो मेरे पास तीन एक्सक्लूसिव बुक्स निकल के आई। एक वीके पब्लिकेशन की थी, एक अरिहंत थी और एक ओसवाल थी ना। उसके साथ साथ डीके गोयल भी थी और टीएस गिरवाल भी, बट वो मोर सो ओवर मेरे ख्याल से ज़्यादा डिटेल्ड बुक्स हैं, तो उन पे इतना फोकस ना करते हुए मैंने सोचा कि let's focus on those books जो तुम्हारा रिवीजन बहुत अच्छे से करवा सकती है इस एक महीने के अंदर। सो, मैंने तीनों बुक्स को सिर्फ कैश फ्लो के बेसिस पे कैटेगराइज किया है। और क्यों किया है? क्योंकि तुम्हारे पास ये वीडियो देखने का लिमिटेड टाइम है। मैं नहीं चाहता कि आधे एक घंटे का मैं वीडियो बना दूं। तो अगर तुम चाहते हो कि मैं और चैप्टर्स की भी ऐसी डिटेल वीडियो लाऊं तो मुझे कमेंट में बता देना, मैं बाकी चैप्टर्स की भी बना दूंगा। सो, कुछ चीजों को मैंने एग्जम्पशन लिया है, या मैं ये बोलूं कि मैंने उनको ऑप्ट आउट कर दिया है, मैंने उन चीजों को यहाँ पे ध्यान नहीं दिया है। पहला ये है कि मैंने बुक्स को इस बेसिस पे जज नहीं किया है कि उसमें कितनी मिस्टेक्स है, because obviously ये सारी बुक्स रश में बनाई गई हैं, तो हर बुक में कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत मिस्टेक्स तुम्हें देखने को मिलेंगी। आ, दूसरा, मैंने उस बेसिस पे जज नहीं किया है कि इन्होंने कितना सब्जेक्टिव और कितना ऑब्जेक्टिव बेसिस पे पैटर्न लेके ये लोग चले हुए हैं। और तीसरा, मैंने ये भी नहीं देखा है कि कौन सी कितनी डिफिकल्ट है और कौन सी कितनी इजी है। मैंने सिर्फ एक सेट पैटर्न रख के रखा है। Even if they are going from easy to difficult, that's completely fine for me, मैं उसमें भी एग्री कर जाऊंगा। बस कंटेंट पूरा होना चाहिए कवर अप, कि अगर बच्चा उठा के देख रहा है तो you have covered all the content in the particular book. शुरुआत मैं करूंगा वीके पब्लिकेशंस की जो एग्जाम आइडिया आती है। Now cash flow के अंदर टू बी वेरी ऑनेस्ट, जब मैं शॉर्ट क्वेश्चंस उनके देख रहा था तो वो सेल्फ एक्सप्लेनेटरी मुझे लगे, मुझे लगा कि उसके अंदर कंटेंट सफिशिएंट है। बट जैसे ही मैं लॉन्ग questions में आया, मुझे ऐसा लगा कि अगर तुम डीके गोयल से या इवन टीएस गिरवाल से या इवन और कोई डिटेल्ड बुक से तुम ऑलरेडी पढ़े हुए हो, मुझे ऐसा लगता है personally with my humble opinion कि तुम्हारा रिवीजन कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत कम रह जाएगा। Let me tell you the reasons why. इस पूरी बुक के अंदर एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन पे बहुत ज्यादा फोकस किया गया है कैश फ्लो के लॉन्ग questions में। आ, इस पूरी बुक के अंदर अगर मैं थोड़ा सा और डिटेल में जाके बोलूं तो तुम्हें you know debenture से रिलेटेड सारी डेट्स वगैरह मिल जाएंगी। इवन सितंबर, अक्टूबर, जुलाई वगैरह सारी डेट्स तुम्हें मिल जाएंगी जिस रिलेटेड तुम्हें डिबेंचर्स के एडजस्टमेंट्स करने हैं।
But the thing comes in when there is complexity. Uh, What complexity basically means when it comes to redemption of uh, debentures, you know, redemption of preference shares, यहां पे तुम्हें दिक्कत देखने को मिलेगी because यहां पे इनके एक भी questions नहीं है लॉन्ग आंसर टाइप questions में जो कि तुम बैठ के आराम से कर सको। तो तुम्हारा दिमाग क्या होगा कि तुमने एग्जाम आइडिया से पूरा पढ़ लिया है, बट वो जो मेजर uh, पोर्शंस होते हैं जहां पे तुम्हारा चैप्टर मेक या ब्रेक होता है कि या तो तुम्हें पूरा आ गया या तो कहीं ना कहीं कमी रह गई, वो premium on redemption of preference shares, premium on redemption of debentures, discount on issue of debentures, loss on issue of debentures, ये सारे जो कोर पार्ट है वो इसमें मिसिंग है। इवन मैं तो ये देखना चाह रहा था कि इनके एक्सप्लेनेशंस भी मिल जाते तो बेटर होता, लेकिन जब मुझे वो एडिशनल इंफॉर्मेशन ही नहीं मिली then I was quite disappointed. But अगर तुम्हें बेसिक पढ़ाई करनी है और अपने तुमने अपनी डिटेल बुक से ऑलरेडी बहुत कुछ पढ़ के रखा हुआ है and you are okay with के ठीक है अगर नहीं भी दिया हुआ तो मैंने अपनी डिटेल बुक से पढ़ रखा है तो चलेगा। बट अगर तुम इन्हीं को सहारा लेके टर्म टू करना चाह रहे हो and you want to completely rely on this book, make sure तुमने ये कुछ पॉइंटर्स जो मैंने बताए हैं वो दिमाग में भर लिए हैं। अब बारी आती है अरिहंत की, जिन्होंने टर्म टू के लिए एक्सक्लूसिवली अपनी बुक निकाली है। भाई सही बताऊं तो मैं तो है ना टेन आउट ऑफ टेन दूंगा when it comes to the theory portion, क्योंकि काफी सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको अलग ही एंजाइटी हो जाती है अगर उनको थ्योरी अलग से लिखी हुई ना मिले। सो, अगर तुम थ्योरी पढ़ना चाहते हो तो अरिहंत की ये बुक बेस्ट है, तुम्हें एनफ कंटेंट मिल जाएगा अरिहंत का, जिससे तुम अपना पूरा थ्योरी कंटेंट तैयार कर सकते हो अगर तुम्हें सेपरेटली पढ़ने का है, because ये सब्जेक्टिव मैटर है। कई बार जो पूरा चैप्टर पढ़ाते हैं टीचर्स वो उसमें ऑलरेडी थ्योरी कवर करवा देते हैं, but still if you want you know separate notes for theoretical portion, Arihant को टेन आउट ऑफ टेन है। नाउ यहां से चालू होती है तुम्हारी रोलर कोस्टर राइड। अब मैंने रोलर कोस्टर राइड क्यों बोला है, क्योंकि यहां पे इवन फर्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन से भी तुम्हारे लिए एक्सट्रीम वैरायटी चालू है। See, if you are a beginner, if you just want कि तुम्हारे पास टर्म टू की अरिहंत की बुक हो and you start studying cash flow from this book, believe me ऐसा सोचना भी मत। उन्होंने ये बहुत क्लियर कर दिया है कि it is just a revision book, not just a revision book but a good revision book. Let me let me uh, clear my thought process. It's a very good revision book. लेकिन वो क्लैरिटी उनके पहले क्वेश्चन से दिखती है कि हाँ तुमने कोई बुक से पढ़ा होगा, तुम किसी बुक से बहुत अच्छे से ऑलरेडी पढ़ के आ चुके हो, चाहे वो टी एस गिरवाल हो, डी के गोयल हो, और भी जो बुक्स आती है तुम उनसे ऑलरेडी पढ़ चुके हो, ए पी सी वगैरह। एंड now शायद ए पी सी की डी के गोयल आती है, and now you are into this you know Arihant ecosystem, जहां पे तुमने उठाया पहला क्वेश्चन, बूम, मतलब दिमाग पे लगेगा सीधे जाके कि यार हाँ मुझे मेरे पूरे कॉन्सेप्ट्स आने चाहिए। So from nowhere they are making your concepts, there is no explanation कि ये questions को कैसे किया जाएगा या step by step baby questions देने के बाद then coming to the major questions. मैं अभी सिर्फ शॉर्ट questions की बात कर रहा हूं, ये चीज यहां पे देखने को नहीं मिलेगी। हाँ, I was quite impressed जब मैं लॉन्ग questions पे गया तो आई I found के वहां पे जो मैंने premium on redemption of debenture वाली बात कर रहा था, या premium on redemption of preference share वाली बात कर रहा था, they were there. Thank God, मुझे बहुत अच्छा लगा ये चीज देख के कि ये questions वहां पे हैं। बट अगेन लॉन्ग questions में from the very first question again that complexity, पांच छह एडजस्टमेंट्स इकट्ठे, लाइक like, ऐसा नहीं कि एक डेप्रिसिएशन का दे दिया, एक इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर दे दिया, शुरू करो मुन्ना आगे करते चले जाना, ना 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 ना, दे वर बैंग ऑन। उनका ये कहना था पढ़ के तो आए होगे तुम, तुमने ये बुक तो रिवीजन के लिए ली है ना, चलो रिवीजन करवाते हैं तुम्हें हम। और उन्होंने पहले क्वेश्चन से ही वो डिटेल्ड प्रैक्टिस दे दी है कि अगर तुम ऑलरेडी प्रिपेयर्ड हो तो तुम्हारी इससे प्रिपरेशन और अलग लेवल पे, एडवांस लेवल पे तैयार हो जाएगी। अगर कोई एक सेटबैक तुम मुझसे पूछना चाहते हो कि बाबा जी इस बुक से पढ़ने का कोई सेटबैक भी है क्या, नेगेटिव भी है क्या, not as such a negative point, but the thing is this is not a refresher जिससे तुम बेसिक से स्ट्रॉन्ग करोगे, questions uh, करोगे एंड then तुम्हारा कैश फ्लो बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। इस बुक को पढ़ने से पहले तुम्हारे पास कोई एक ऐसी बुक होनी चाहिए जिससे तुम ऑलरेडी पढ़ चुके हो। अगर नहीं तो believe me this is not the book. And ये उसका नेगेटिव पॉइंट नहीं है, ये अपने काम को जस्टिफाई करिए। अगर पतली सी बुक है तो उसका वो काम है और वो करके दे रही है, अरिहंत वाली बुक जो है। So it's a very good book, again I am saying, but the thing is अगर तुम एवरेज स्टूडेंट हो, अगर तुम अबव एवरेज या बिलो एवरेज भी स्टूडेंट हो, इस बुक से पढ़ना शुरू मत करना, पहले कहीं से बेसिक्स पूरे तैयार कर लेना, उसके बाद इससे पढ़ना, you will get better results. And believe me everything they have covered. जो मैं ये बोल रहा हूं ना कि बिलो एवरेज या अबव एवरेज वाले मत पढ़ो, the thing is there is no as such explanation given that why premium on redemption of debenture is being done the way it is being done, और why you know this adjustment is being treated that way, ऐसा क्यों किया गया है, ऐसा कोई एक्सप्लेनेशन नहीं मिलेगा। फाइनली बात आती है ओसवाल बुक्स की, जिनका मैंने chapter wise question bank for class twelfth जो टर्म टू के लिए था वो मैंने उठा के देखा। Now to be very honest, इनकी भी सिमिलर अप्रोच थी। अगर मैं स्टूडेंट्स पॉइंट ऑफ व्यू से देखूं तो जो अरिहंत की अप्रोच है वही सेम ओसवाल की अप्रोच है, लेकिन ओसवाल ने क्या किया, उन्होंने ओसवाल बुक्स ने स्पेशली उन्होंने स्किप कर दिया पूरा जो वो इंडिविजुअल होता है ना, कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग को अलग से निकाल के दिखाओ, इन्वेस्टिंग को अलग से निकाल के दिखाओ, फाइनेंसिंग को अलग से निकाल के दिखाओ। मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि ये चीज ओसवाल के अंदर इंक्लूड होनी चाहिए थी, because एक बच्चा ये चीज लर्न करना चाहता है, देखना चाहता है कि ये uh, कैसे किया जाए अगर मैं इंडिविजुअल you know कोई भी एक्टिविटी सीखना चाहता हूं। बट अगेन ड्रॉबैक जो सेम अरिहंत के साथ था, मुझे लगा ओसवाल के साथ भी वही काम कर रहा है। The ideology behind making these books is, generally कोई भी बुक ले लो, that they don't want to you know limit themselves कहीं पे भी कि यार हम जानते हैं कि बच्चा प्रैक्टिस करने आया है, बच्चा ऑलरेडी डिटेल्ड बुक पढ़ के आया है। सो, यही तीन मेजर पब्लिशर्स हैं जो कि आज के टाइम पे रोल प्ले कर रहे हैं when it comes to the revision series and everything. So मुझे ऐसा लगा कि ये लोग ऑलरेडी ये चीज समझ चुके हैं कि बच्चा किसी अलग बुक से पढ़ के आ रहा है, किसी डिटेल्ड बुक से पढ़ के आ रहा है। ओसवाल ने भी वही किया, थ्योरेटिकल में उन्होंने फ्लो चार्ट के थ्रू एक्सप्लेन किया, आ, बाकी उन्होंने questions वगैरह दिखा दिए उसके अंदर। फिर बात आती है लॉन्ग questions की। नाउ भाई मुझे सही बता रहा हूं, इंप्रेशन मेरा यहां पे जमा, because इन्होंने अप्रोच जो लेके चले ये लोग, that was T S Grewal approach. And why I love T S Grewal approach is not sponsored, but the thing is उसमें वो लोग स्लो प्रोसेस रखते हैं, पहले कम you know additional information वाले questions करो, कम एडजस्टमेंट वाले questions करो, then move towards the higher adjustment questions। और ओसवाल बुक्स ने एग्जैक्टली वही किया। उन्होंने जो लॉन्ग questions देना चालू किए उसमें पहले बेसिक एडजस्टमेंट्स के साथ चालू किया, सो that बच्चा कंफर्टेबल हो सके। अगर इवन वो रिवाइज करके भी आया है, फिर भी अगर इस बुक से पढ़ रहा है तो वो एक एक एडजस्टमेंट्स करके एटलीस्ट अपने लॉन्ग questions को स्ट्रॉन्ग बना सकता है, because उसको ज्यादा एडिशनल इंफॉर्मेशन देखने की जरूरत नहीं है। चार पांच छह एडिशनल इंफॉर्मेशन नहीं फेंक दी गई है उसके सामने, एक सिंगल सिंगल एडजस्टमेंट्स है। नाउ यहां पे भी वही प्रॉब्लम फेस हुई। मुझे ऐसा लगा कि Oswal books is basically kind of a mix of Arihant and V K publications, because कहीं ना कहीं दोनों की मुझे हिंट मिली। जैसे premium on redemption of debentures नहीं था, premium on redemption of preference shares वगैरह नहीं था, तो मुझे लगा वो एक मिस आउट अपॉर्चुनिटी थी। ऑल्दो boards exams में अभी तक ऐसा पूछा नहीं जाता है या पूछा नहीं गया है, but if there are chances, if it is if it is a part of syllabus, why not to include that portion as well. तो वो एक चीज मुझे मिस आउट लगी, but at the same time मुझे वो अरिहंत कहां लगा, because उसके अंदर काइंड ऑफ बोर्ड अप्रोच है। मैं ऑनेस्टली बताऊं तो अरिहंत थोड़ा सा एक्सट्रीम चला जाता है, ओसवाल थोड़ा सा न्यूट्रल चला जाता है। ओसवाल बुक्स के साथ क्या है कि उन्होंने बोर्ड अप्रोच रखी है, उन्होंने बोर्ड पैटर्न रखा है कि बोर्ड के जो बेसिक questions आते हैं वो हम दे देते हैं, जो कि वीके में मुझे देखने को नहीं मिला था। दे वर लाइक देख लेते हैं, जो देना है वो दे देते हैं, बट ओसवाल के अंदर मुझे लगा कि हाँ उनका जो कंटेंट है it is more towards the kind of questions that are being asked in board exams. So ultimately तुम मुझसे पूछोगे कि कौन सी बुक मैं रेफर करूं, देखो यार मैं वीके को विथ my personal opinion मैं नहीं कहूंगा कि उसको प्रेफर करो, because वो उतनी वैल्यू ऐड नहीं करेगा and it's kind of confusing कि वो क्या बनना चाहता है। So I will never refer के वीके पब्लिकेशन को तुम रेफर करो, एग्जाम आइडिया को तुम रेफर करो when it comes to your practice, term two की जो तुम्हारी प्रैक्टिस है, because मैं चाहता हूं ये फेब का मंथ तुम्हारा हंड्रेड परसेंट यूटिलाइज हो। Then comes Arihant. Arihant is a very good choice for you अगर तुम्हारी प्रिपरेशन हंड्रेड परसेंट है and you are willing to accept the challenges. Like तुमने पूरा पढ़ लिया, तुम्हें आता पूरा है, तुम्हें कोई कंफ्यूजन नहीं है, बट you want कि मेरी जो डिटेल्ड बुक है उसको मैं पूरा करने के बाद now I want certain challenges, मुझे कुछ और चाहिए, more for me. I don't want any explanation, I don't want any detailed explanation because I already know everything, मुझे सब पता है। All I want is a kind of a challenge for me. Arihant is the book for you. Plus theory तुम्हें अलग से मिली जाएगी। Now Oswal books किसके लिए है? जिसको लिमिटेड पढ़ना है और उसको अप्रोच ये रखनी है कि उसे boards में हंड्रेड परसेंट लेके आना है एंड उसको लिमिटेड कंटेंट चाहिए। ओसवाल में तुम्हें लिमिटेड मिलेगा। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हें एन नंबर ऑफ questions मिल जाए तो चैप्टर वाइज क्वेश्चन बैंक के अंदर सॉरी वो चीज नहीं मिलेगी। हाँ, प्रैक्टिस पेपर अलग से है, उसमें से questions कर सकते हो, but that is completely separate thing. I am going chapter by chapter. So अगर बोर्ड अप्रोच रखनी है, ओके, मैंने डिटेल्ड बुक कर ली है, मुझे थोड़े से questions और करने हैं जिससे मेरा बोर्ड प्रिपरेशन कंप्लीट हो जाए। I don't want any kind of challenges, but as per the board Oswal is the book for you. उसमें तुम्हारी प्रिपरेशन कंप्लीट हो जाएगी फॉर बोर्ड exams. तो मैंने तीनों बुक्स का बता दिया।
अब तुम पूछोगे मैंने टी एस गिरवाल भी तो ली थी, उसका रिव्यू क्यों नहीं किया एंड डी के गोयल का क्यों नहीं किया, ताकि मैं तुमसे बोल सकूं कि अगर तुम्हें चाहिए कि मैं इनका भी रिव्यू करूं कि कौन सी डिटेल्ड बुक से पढ़ना चाहिए, तो मेरे भाइयों प्लीज मुझे बताना। आ, इस वीडियो के अंदर भाई ने दबा के मेहनत की है, अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों में शेयर करना किस बुक से पढ़ना चाहिए, कौन से स्टूडेंट हो तुम, एक एवरेज स्टूडेंट क्या पढ़े और एक you know topper क्या पढ़े, एक मीडियोकर स्टूडेंट क्या पढ़े, मैंने सब कुछ बताया है। मेक श्योर तुमने डिटेल्ड बुक से पढ़ाई की हो। These books are not meant for your day to day studies, these books are only exclusively for your revision time period. तो अगर कुछ भी ऐसा लगता है तो प्लीज मुझे बताना कि और क्या मैं कर सकता हूं। तब तक के लिए बहुत सारा प्यार और धन्यवाद।